प्रारंब होने से पहली पंचाम्रत पूजन महाविशेक किया गया चंद्रयान्थ्री की सफलता के लिए विशेश मंत्रू का उच्चारण किया गया। आज भश्मार्ती में भगवान महाकाल से जो हिंदुस्तान का सपना है उसको पूरा होने के लिए प्रात्म करी है जैसे कि आज शाम को 6 बजे करीब चंद्रयान्थ्री चंद्रमा पे लेंड करेगा जो भारत के लिए एक गर्व का पल रहेगा उसके लिए प्रात्मना करी ये हर भारत वर्ष और हर भारत वासी का सपना है कि भारत की उन्नती प्रगती होती रहे एसे ही भगवान महाकाल से पुजारी परिवार द्वारा वो भक्तों द्वारा प्रात्ना करी गई है कि भारत को एक अच्छी से अच्छी और विश्व गुरु की पेचान मिले वो भार इसे ही तर्की करता रहे। राष्ट्र की उन्मिती के लिए राध्रा की। हाथ में तिरंगा तथा चंद्रियान 3 का चत्रलिये वे महाकाल से प्रार्थना करते दिखाए दिये। आज हम यह महाकाल की दर्शन करने आए हैं। आज बहुत ही खास दिन है चंद्रियान 3 चंद्रमा पर अज उतरने वाला है। तो उसकी सफलता के लिए हमने प्रे किया है। और हमारे वेग्यानिकों ने बहुत जादा महनत किये। तो हम सबको मुवारक हो और हम बहुत खुश है। जैसा कि आप लोगों को पता है कि चंद्रियान 3 का चंद्रमा पर आज लैंड करने वाला है। तो हम लोग महाकाल से भी उसके लिए प्राथना किये है। हमारे वेग्यानिकों ने जितोड महनत किया है और एक नया कृतिमान स्थापित किया है। इसके लिए लेकिन विज्ञान के साथ साथ सारातन का भी एक अप्रा महत्व है। हमने बावा भुले से प्रातना किया है कि सबकुछ अच्छे तरीके से हो जाए। ताकि इस पुरे विश्व में हमारा देश का एक नया कृतिमान स्थापित हो। आपको बताती चलें कि चांदपर्श अंद्रयांत्री की लेंडिंग के लिए छे बच कर चार मिनिट का समय दिया गया है। भारत आज अंद्रिक्ष की दुनिया में देहास रचनी से बस कुछी कदम दूर है।